समान रूप से समान सेवा शर्तों पे कार्य करने वाले आकस्मिक कलाकार जिन्हें Casual आर्टिस्ट कहा जाता है, उनको नियमित किया जा चुका है। दूरदर्शन में भी किया गया है, आकाशवाणी में भी किया गया है। लेकिन हम लोग जो वर्षों से सेवा कर रहे हैं, सिमिलरली सिचुएटेड हैं उनकी तरह, उन्हीं की तरह पी फाइव कॉन्ट्रैक्ट सीट की शर्तों पे काम करते हैं, असाइनमेंट्स पे काम करते हैं और आवाज़ के रूप में हमें लोग जानते हैं। हमारे यहाँ जो आकाशवाणी में उद्घोषक कंपियर का पद है, ये आपको मालूम है कि ये स्वीकृत और अस्थायी पद है। पिछले 25 वर्षों से इस पे कोई भी अस्थायी नियुक्तियां नहीं की गई हैं और हम ही सारे आकस्मिकों से, हम ही Casual आर्टिस्टों से काम लिया जा रहा है, इनका काम। ठीक है। तो ऐसे में हम लोगों का नियमितीकरण का डिमांड है और ये मेरा अधिकार भी है, क्योंकि वर्षों पूर्व से जिन दिनों आकाशवाणी मैनुअल ने ये बताया कि कार्य के आधार पे Casual आर्टिस्ट को पांच भागों में विभक्त किया गया सन 1972 में, तो वो पांच भाग थे जनरल असिस्टेंट संवर्ग, जिसमें कॉपिस्ट वगैरह सारे लोग थे, दूसरे प्रोडक्शन असिस्टेंट संवर्ग के लोग थे, तीसरे अनाउंसर्स संवर्ग के लोग, जर्नलिस्ट संवर्ग चौथे और पांचवें एकॉम्पेनिस्ट संवर्ग के लोग। आकाशवाणी महानिदेशालय भारत सरकार सूचना प्रसारण मंत्रालय के सहयोग पे आठ नौ अठहत्तर को एक स्कीम बनाई गई नियमितीकरण की, जिसमें सारे संवर्गों का नियमितीकरण किया गया। दस सात इक्यासी और इक्कीस आठ इक्यासी के आकाशवाणी महानिदेशालय मेमोरेंडम के आधार पे उसमें प्रोडक्शन असिस्टेंट के रूप में कार्य करने वाले Casual आर्टिस्ट, जनरल असिस्टेंट के रूप में कार्य करने वाले Casual आर्टिस्ट, न्यूज रीडर के रूप में कार्य करने वाले Casual आर्टिस्ट, अनाउंसर्स के रूप में कार्य करने वाले Casual आर्टिस्ट, सबों को नियमित किया गया। और उस नियमितीकरण के आधार पे दूरदर्शन के अनिल कुमार माथुर ने, चूंकि नियमितीकरण की प्रक्रिया पूर्व में अपनाई गई थी, इसलिए नियमितीकरण की मांग के साथ उसने कोर्ट में केस दायर किया माननीय प्रिंसिपल बेंच कैट में, और कैट ने देखा कि ये पहले भी प्रक्रियाएं अपनाई गई हैं, तो उन्होंने फिर आदेश किया कि आप आपके यहाँ के सारे Casual आर्टिस्ट के लिए स्कीम फ्रेम करो और उसको तीन महीने के अंदर फ्रेम करो और अगले तीन महीने में नियमितीकरण की प्रक्रिया पूरी करो।
ये दूरदर्शन महानिदेशालय ने, आपको पता है कि आकाशवाणी और दूरदर्शन दोनों सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन हुआ करता था आईएनबी मिनिस्ट्री का, सूचना प्रसारण मंत्रालय का।
जी जी। जी जी जी।
तो दूरदर्शन ने बिना किसी भेदभाव के अपने दूरदर्शन के सभी आकस्मिक कलाकारों यानी Casual आर्टिस्ट के लिए स्कीम फ्रेम कर दिया और वहां नियमितीकरण की प्रक्रिया आज भी बदस्तूर जारी है।
जी हाँ जी।
ठीक है। आकाशवाणी के Casual आर्टिस्ट ने भी नियमितीकरण के लिए पहल की, वो भी same principal bench CAT Delhi के कोर्ट में मामला वाद दायर किया और उसने भी कहा कि जब दूरदर्शन में हो सकता है और पहले भी नियमितीकरण किया जा चुका है तो हम लोगों का भी नियमितीकरण होना चाहिए। कोर्ट ने आदेश दिया सुरेश शर्मा और अन्य के मामले में कि आकाशवाणी में भी जैसे दूरदर्शन में सारे लोगों के लिए Casual आर्टिस्ट के लिए स्कीम बनाई गई है, वैसे ही आकाशवाणी के भी सारे Casual आर्टिस्ट के लिए स्कीम बनाई जाए। लेकिन आकाशवाणी महानिदेशालय ने क्या किया कि तेईस एक पंचानवे को स्कीम बनाया, चौबीस पांच पंचानवे से उसे इफेक्टिव किया, लेकिन उसने यहां दुर्भावनापूर्ण नीति ये अपनाई कि उसने सिर्फ दो संवर्ग यानी जनरल असिस्टेंट संवर्ग और प्रोडक्शन असिस्टेंट संवर्ग के नियमितीकरण के लिए ही स्पेसिफिक स्कीम बना दी
जी। जी जी। हम्म।
और समान रूप से समान सेवा शर्तों पर कार्य करने वाले हम तमाम आकस्मिक उद्घोषक कंपेयरों को नियमितीकरण के लाभ से वंचित कर दिया गया।
जी।
पार्लियामेंट्री कमेटी रिपोर्ट जो 2009-10 में आई थी महिला सशक्तिकरण के लिए, उस रिपोर्ट में इन्होंने संख्या आकाशवाणी में 2200 दर्शाया था।
जी। जी।
ठीक है, पूरे भारतवर्ष में कि 2200 हमारे Casual आर्टिस्ट आकाशवाणी में काम कर रहे हैं और उसमें जो सिफारिशें की गई थी, जो रिपोर्ट लोकसभा राज्यसभा के पटल पे रखा गया था, उसमें ये बातें कही गई थी कि जो लोग भी 10 साल 15 साल से काम कर रहे हैं और सैंक्शन और वैकेंट पोस्ट के अगेंस्ट वर्क कर रहे हैं, क्योंकि वर्तमान में उद्घोषक कंपेयर का जो पद है आकाशवाणी में, आपको पता है कि वो सिविल सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, उनको सारा बेनिफिट्स मिल रहे हैं और उन्हीं का मैं काम कर रहा हूं, उनके उनके कार्यों के लिए मेरा सिलेक्शन होता है एज ए Casual आर्टिस्ट के रूप में।
हम्म हम्म हम्म। जी। यहाँ हम्म हम्म हम्म। जी जी जी। जी। जी हाँ जी।
तो उन्होंने 2200 उसमें बताया था, फिर आरटीआई से मंगाया गया तो उसमें 4271 दिखाया गया।
जी जी।
ये पूरे भारतवर्ष की संख्या है।
हम्म हम्म हम्म।
अभी आकाशवाणी महानिदेशालय कहती है कि 10,000 से ज्यादा लोग
हम्म।
ये है।
हैं।
हम्म, हम्म।
तो आखिर जब प्रसार भारती ने 10/7/2001 को आदेश निर्गत कर दिया था कि बहुत सारे नियमितीकरण के मामले में केस चल रहे हैं विभिन्न केंद्रों में Casual आर्टिस्ट के, तो आप किसी भी सैंक्शन वैकेंट पोस्ट के अगेंस्ट नियुक्ति ना करें।
हम्म, हम्म।
लेकिन ये हर साल नियुक्तियां किए जा रहे हैं ये दर्शाने के लिए कि हमारे पास एक बल्क में संख्या है,
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये मैं करूंगा तो आर्थिक बोझ पड़ेगा।
जी हाँ, जी हाँ, जी।
तो सबसे बड़ी बात है, और इन्होंने सीआईसी को भी लिख के दिया है कि मैंने 10/7/2001 के बाद अभी तक कोई भी Casual पैनल मैंने नहीं बनाया है, उसके पहले के पैनल से मैं काम ले रहा हूं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो इनके मन में कहीं ना कहीं इस संवर्ग के प्रति दुर्भावनापूर्ण विचार हैं, द्वेषपूर्ण भावना इनके अंदर है।
हम्म, हम्म। जी।
ये नहीं चाहते हैं कि इस संवर्ग को नियमितीकरण का लाभ मिले, चूंकि एक दूरभाष पे सूचना करने के बाद ही हम लोग तुरंत पहुंच जाते हैं, तो ये सोचते हैं कि इनको मैं नियमित कर दूंगा तो ये मेरे बराबर के हो जाएंगे।
जी, जी, जी।
रीस्क्रीनिंग या परफॉर्मेंस रिव्यू, इसके विषय में मैं सारे लोगों को ये बताना चाहता हूं कि अधिकारियों का ये दमन का काल है। ये आकस्मिकों की ओर से जो मांग की जा रही है कि मेरा भी नियमितीकरण होना चाहिए, इसलिए ये दमन की नीति पे आ गए हैं। और वर्षों से सेवारत जो हमारे Casual आर्टिस्ट यानी आकस्मिक उद्घोषक कंपेयर हैं, इनको नियमितीकरण के अधिकार से वंचित करने के लिए इन्होंने ये परफॉर्मेंस रिव्यू की आड़ में
जी, जी।
चुनाव की प्रक्रिया जो है, यानी रिक्रूटमेंट प्रोसीजर का एक पार्ट है स्वर परीक्षा, उसका ये आयोजन साल में एक बार करते हैं।
जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
इसका आदेश इन्होंने निकाला है, वो भी तब जब सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने केस नहीं बचा पाए, ये सुप्रीम कोर्ट में ये केस को, अ, नहीं बचा पाए और इन्होंने रिमांड बैक मेरे केस में करवाया कि ये लोग सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट वर्क नहीं करते हैं।
जी, जी। हम्म, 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 हम्म।
ठीक है, तो उसके बाद ही इन लोगों ने ये लागू किया कि परफॉर्मेंस रिव्यू के नाम पे पुराने लोगों को विड आउट किया जाए और replace by another fresh one, यानी उनकी जगह पे नए लोगों को ले आया जाए जिसमें वो फिर नियमितीकरण का डिमांड नहीं करेंगे।
जी, जी, जी।
तो ये जो इनकी अंदर की भावना है, ये आप खुद समझ सकते हैं कि परफॉर्मेंस रिव्यू का मतलब होता है कि जब आप कार्य कर रहे हों उस समय रिव्यू जो हमारे डीओ रेडियो सुन के वहां पे लॉगबुक भरते हैं, ट्रांसमिशन रिपोर्ट लिखते हैं, यानी गहन अनुश्रवण करने के बाद जो वो रिपोर्ट लिखी जाती है उसमें ही रिव्यू किया जाना चाहिए।
जी। जी जी जी।
लेकिन ये वर्ष में एक बार जो स्वर परीक्षा का आयोजन करके परफॉर्मेंस रिव्यू निकाला है, इसके पीछे इनकी मंशा सही नहीं है।
हम्म हम्म।
इनकी मंशा यह है कि पुराने लोगों को बाहर करो परफॉर्मेंस रिव्यू के आधार पे और नए लोगों को अंदर ले आओ, क्योंकि हम नियमितीकरण का डिमांड हमारा कम जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
यानी यहां भी उनकी मंशा जो है वो दुर्भावनापूर्ण है।
हम्म हम्म।
और सबसे आश्चर्यजनक विषय यह है जो मैं आपको बताऊं कि ये खुद आदेश देते हैं हर केंद्र में हर वर्ष कि आप नए पैनल बनाओ,
हम्म हम्म हम्म।
और अपने कागज के माध्यम से इन्होंने कहा है, आपको मैं पढ़ के सुना रहा हूं, आपको आश्चर्य होगा। ये 27/1/2009 का लेटर है मेरे पास, उसमें महानिदेशालय ने सूचना प्रसारण मंत्रालय को कहा है, It remained however a fact that the instructions were not followed by AIR stations in letter and spirit, and the stations continued to engage casual artists on casual assignment basis.
हम्म हम्म। hmm hmm हम्म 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 हम्म।
अब आप ये सोचिए कि ये कहते हैं कि मेरी बातें हमारे केंद्र के अधिकारी नहीं मान रहे हैं, और आप खुद आदेश निर्गत कर रहे हैं कि पुराने को निकाला जाए और नए को लाया जाए।
हम्म हम्म हम्म। जी जी जी।
तो ये कितना कॉन्ट्राडिक्शन है, कॉन्ट्राडिक्शन है कि नहीं?
हम्म, राइट, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये बस इनकी मंशा परफॉर्मेंस रिव्यू के आधार पे पुराने लोगों को, जो वर्षों से बृहत अनुभवी लोग हैं, उनको बाहर का रास्ता दिखाया जाए और उनकी जगह फ्रेश लोगों को लाया जाए।
हम्म हम्म हम्म। जी।
अगर आप आवाज की बात करेंगे सुधीर भाई, या परफॉर्मेंस की बात करेंगे, तो आपको पता है कि हमारे हरीश भिमानी,
या परफॉर्मेंस की बात, हाँ। हम्म। हम्म।
हमारी लता जी,
हम्म। अमीन सयानी जी,
ये लोग, अमीन सयानी जी, इन लोगों ने इतने वर्षों तक सेवा की है। यानी अभी भी कई लोगों की आवाजें सुनी जा रही हैं।
बिल्कुल।
आवाजें किसी की खराब नहीं होती हैं,
हम्म हम्म।
इसके पीछे इनकी जो मंशा है वो गलत है।
जी हाँ।
आवा-, आवाजों से कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये एग्जामिनेशन लेके, यानी जो रिक्रूटमेंट का एक प्रोसीजर है, एग्जामिनेशन लेके और पुराने लोगों को बाहर करने की इन्होंने गलत नीति अपनाई है और उसकी जगह नए लोगों को लेने की, यानी उनको अंदर कर लेने की, बैकडोर एंट्री से लाने की इन लोगों ने एक, आ, कोशिश की है।
कोशिश की। एक बात मैं और मनोज भाई यहाँ पर जाना चाहूँगा। बहुत सारे लोग हैं जिनके मन में शंकाएं रहती हैं कि ये कैसे संभव होगा, और बरसों से अधिकारियों ने ये फीडिंग कर करके कि लगातार ये बात कह के कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं हो सकता, आप नहीं हो सकते परमानेंट, ये लोगों के मन में पूरी तरह से बैठ गया है। ये किस तरह से ये बात हो सकती है?
चूंकि लोग जागृत हो गए हैं, नियमितीकरण की मांग करने लगे हैं, तो ये ऐसा चाह रहे हैं कि चाहे परफॉर्मेंस रिव्यू के आधार पे स्वर परीक्षा का आयोजन किया जाए, उसके माध्यम से लोगों को बाहर का रास्ता निकाला जाए, या गलत फीड किया जाए जिसमें आपका यहाँ कोई अधिकार नहीं है।
हम्म, हम्म। करने लगे हैं। हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल।
ये गलत फीड अधिकारियों के द्वारा हर केंद्रों पे किया जा रहा है कि भैया आपका कोई अधिकार नहीं है, आपको सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट नहीं भर्ती की जाती है आपको। मेरा तो सिर्फ एक ही सवाल है इनसे कि आपने जितने लोगों को अभी तक नियमित किया है प्रोडक्शन असिस्टेंट में, जनरल असिस्टेंट में,
हम्म, हम्म, हम्म। और यहाँ तक कि अनाउंसर्स भी,
यहां तक कि अनाउंसर्स में भी, तो क्या वो सारे लोग
कई भी, हाँ। हम्म, हम्म।
सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट वर्क करते थे?
हम्म, हम्म। जी हाँ, जी हाँ।
वो सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट वर्क नहीं करते थे, और अगर देखा जाए तो करते भी थे, क्योंकि आपने जब नियमित किया है इट मींस कि आप सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट वर्क कर रहे हो, तभी आप नियमित कर रहे हो।
हम्म, कर, करते भी थे, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
और हमारे संदर्भ में अगर वो बहानेबाजी कर रहे हैं कि हमारा सिलेक्शन सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट नहीं हुआ है, अभी आपने महानिदेशालय का एक ये देखा होगा, 132 पृष्ठों का एक उनका रेफरेंस लेटर आया है, उसमें उन्होंने कहा है कि ये लीगल रूप से सही नहीं है कि हम इनका नियमितीकरण कर सकें।
हाँ, हाँ, रिपोर्ट, रिपोर्ट आया, रिपोर्ट आया। हम्म, हम्म, हम्म।
भैया लीगल रूप से तो ये सही है, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ही ये कहता है कि 10 वर्षों से जो लोग भी ऊपर से कार्य कर रहे हैं, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट में हो, सेंट्रल गवर्नमेंट में हो या इंस्ट्रूमेंटलिटीज में हो, सबका नियमितीकरण करो एक मुश्त उपाय की तरह।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म, संसदीय समिति ने भी
संसदीय समिति ने भी 2009-10 में भी ये कहा है और 2015-16 में तो यहां तक इनको लताड़ा है कि भैया आप 6 दिन का पेमेंट करते हो और 30 और 31 दिन आप इनसे काम लेते हो।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो ये शुरू से इनकी मंशा सही नहीं है। और मैं आपको एक वाक्य और बताऊं, जब सन उन्नीस सौ बिरासी में, तिरासी में जो हमारे आज परमानेंट अनाउंसर्स हैं, जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय डिक्लेयर किए गए हैं, उनके साथ भी भेदभाव किया।
जी। हम्म, हम्म।
क्या भेदभाव किया? प्रोडक्शन असिस्टेंट और जनरल असिस्टेंट्स दोनों को इन लोगों ने सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय अपनी कलम से घोषित कर दिया गया, कर दिया, क्योंकि ये इनके मेंबर थे, पीएसए के, प्रोग्राम स्टाफ एसोसिएशन के मेंबर थे, इनको इन्होंने, इन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय डिक्लेयर किया, अनाउंसर्स संवर्ग को छोड़ दिया।
जी हाँ।
अनाउंसर्स संवर्ग को छोड़ दिया गया, अनाउंसर्स संवर्ग केस लड़े, सुप्रीम कोर्ट से जजमेंट हुआ कि ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं मान्य होगा और इनको भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय डिक्लेयर किया जाए।
जी हाँ। जी हाँ।
छः तीन तिरासी से सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद फिर इनको भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय डिक्लेयर किया गया। तो इस संवर्ग के साथ शुरू से ही इन्होंने दोहरा मापदंड अपनाया है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इनका 26 तीन उन्नीस सौ उनासी का मेमोरेंडम है,
हम्म, हम्म।
उसके पैरा एक में ही लिखा है कि कोई भी Casual आर्टिस्ट बिना सैंक्शन पोस्ट के नहीं बुक किया जाए,
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
पैरा वन में।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर पंद्रह आठ दो हजार दस के डीजी एआईआर के जनरल ऑर्डर में भी लिखा है कि सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट ही बुकिंग होनी चाहिए, चाहे वो परमानेंट स्टाफ हो या Casual एम्प्लॉय हो।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तीसरी बात, जिस पत्र से मैंने आपको पढ़ के सुनाया, उसी पत्र में इन्होंने खुद मिनिस्ट्री को बताया है कि thereafter a conscientious decision was taken for not engaging oblique booking persons as a Casual artist on Casual assignment basis.
हम्म, हम्म।
As such engagement led to filing of a large number of court cases by Casual assignees praying for regularization of their services, bearing in exceptional circumstances for avoiding breakdown of the transmission, where engagement of suitable outsiders against the vacant post
जी हाँ, जी हाँ।
of the staff artist in the categories of newsreader cum translator, announcers.
हम्म, हम्म, हम्म।
अब आप बताइए, ये इस बात को सिद्ध करता है ना कि वैकेंट और सैंक्शन पोस्ट के अगेंस्ट ट्रांसमिशन ब्रेकडाउन से बचाने के लिए हमारी बुकिंग की जाती है, हमारी नियुक्ति होती है एज पर नॉर्म्स।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। स्पष्ट करता है, स्पष्ट है। हम्म, हम्म, हम्म। Right, right.
दूसरी बात, एक जगह ये आपको और हम सारे Casual आर्टिस्ट को जो उद्घोषक कंपियर की तरह कार्य कर रहे हैं आकाशवाणी में बरसों से,
हम्म। हम्म, हम्म।
ये गुमराह करते हैं कोर्ट को भी और सारे लोगों को भी और सरकार को भी कि ये बहत्तर दिन से लेस देन काम करते हैं।
और सरकार को भी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इन्होंने तो पार्लियामेंट्री कमेटी रिपोर्ट से भी छिपाया है।
जी।
दूरदर्शन ने खुलासा किया है कि हमारे यहाँ बिरानवे चौरानवे का स्कीम है और मैं नियमित कर रहा हूं लोगों को।
जी हाँ, जी हाँ।
इन्होंने पार्लियामेंट्री कमेटी रिपोर्ट से भी ये छिपाया है कि आकाशवाणी ने Casual आर्टिस्ट के लिए स्कीम बना रखा है तेईस एक पंचानवे को, जिसे चौबीस पांच पंचानवे से लागू किया गया।
जी, जी, जी।
ये आठ ओ ए आठ सौ बाईस उन्नीस सौ इक्यानवे में सुरेश शर्मा और अन्य के मामले में पारित किया गया था, जो कोर्ट के आदेश पे ये स्कीम बनाई गई।
जी, जी।
तो उसको भी इन्होंने छिपाया है कि आकाशवाणी में कोई स्कीम है।
जी हाँ, जी हाँ।
सबसे बड़ी बात है कि ये बहत्तर दिन की बात करते हैं। देखिए कितना डिस्क्रिमिनेशन है।
डिस्क्रिमिनेशन यह है कि आकाशवाणी में अभी आपने पढ़ा कि हम लोग कैजुअल असाइनमेंट बेसिस पे वर्क करते हैं, हम लोग कैजुअल असाइनी हैं।
जी हाँ, जी हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये बहत्तर दिन नहीं है, ये भी मैं आपको बता दूँ कि ये बहत्तर असाइनमेंट्स इन ए ईयर है,
हम्म, हम्म।
ठीक है, क्योंकि सत्रह चार दो हजार पंद्रह का
जी। हम्म, हम्म।
डीजी का अंडरटेकिंग संबंधी जो आदेश निर्गत किया गया था उसने में के पैरा एक और दो में डीजी ने खुद कबूला है कि आप वर्ष में बहत्तर असाइनमेंट्स काम करते हो, पैरा वन और टू में।
जी हाँ। हम्म, हम्म। जी हाँ, जी हाँ।
ये कहते हैं बहत्तर दिन, और बहत्तर दिन पे इन्होंने स्कीम बना रखा है सुरेश शर्मा और अन्य के मामले में।
हम्म, हम्म, हम्म। जी हाँ।
और सबसे बड़ी बात यहां यह है कि वो बहत्तर असाइनमेंट्स है और बहत्तर असाइनमेंट्स के लिए सत्रह तीन चौरानवे का दूरदर्शन का एक स्कीम था जिसको सूचना प्रसारण मंत्रालय की अध्यक्षता में, उसके ज्वाइंट सेक्रेटरी की अध्यक्षता में वो स्कीम बनाई गई थी, जिसमें असाइनमेंट से नंबर ऑफ डेज निकालने का व्यवहारिक विधान निर्धारित किया गया था, जिसमें टोटल असाइनमेंट्स मंथ्स में जो आपको मिलते हैं उससे जो पाने वाले मानदेय हैं उससे वेजेस एक्ट से भाग देके और नंबर ऑफ डेज निकालने का जो वास्तविक और व्यवहारिक विधान बनाया गया था उसको आकाशवाणी में उन्होंने लागू नहीं किया और दूरदर्शन में वो लागू किया गया, जबकि दोनों सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन है।
जी, जी, जी।
तो इन लोगों के अंदर जो ये दोहरा मापदंड है इनकी, इनकी मानसिकता में भरा, उसका वो पूरी तरह से उदाहरण है।
जी हाँ। उदाहरण है। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये बहत्तर दिन नहीं, ये बहत्तर असाइनमेंट्स है, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म।
और उसके लिए ये स्वीकारते भी हैं, उसके लिए उसी लेटर में इन्होंने लिखा है कि आपको पढ़ के हंसी आएगी कि due to inherent deficiency deficiency in the scheme regarding counting of days of casual assignments for any persons.
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
ये खुद स्वीकारते हैं अपने लेटर में।
जी, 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 जी।
यानी इनके नियमितीकरण के मामले में जो असाइनमेंट से नंबर ऑफ डेज के बारे में कैलकुलेशन का जो मापदंड है वो उसमें इनहेरेंट डिफिशियंसी है।
हम्म, हम्म।
अभी इन्होंने लेटेस्ट अंडरटेकिंग का प्रावधान लागू किया कि अंडरटेकिंग दो और आप लिख के दो कि आप छह दिन से ज्यादा काम नहीं करते हो, जिसमें ये बता सकें कि आपको साल में छह दिन, बहत्तर दिन और वर्ष महीने में सिर्फ छह दिन आपसे काम लिए जाते हैं, बल्कि लेस देन सिक्स डेज जिसमें आपको नियमितीकरण नहीं किया जाए आपका, जबकि ये गलत है।
छह दिन। हम्म, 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 हम्म। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
आप खुद कबूल करते हैं कि ये जो प्रावधान है इसमें इनहेरेंट डिफिशियंसी है।
इन्होंने खुद कंचन कपूर और अन्य के मामले में कुछ लोगों को जिनके बहत्तर दिन नहीं हुए थे उनको भी पहले कोर्ट के आदेश पे इन्होंने एडहॉक अपॉइंटमेंट किया और हाई कोर्ट में केस किए और फिर विड्रॉ करके ये लिखते हुए उनको नियमित कर दिया गया 2015 में कि उन्नीस सौ बिरानवे चौरानवे का जो दूरदर्शन का स्कीम है उसी को आधार मान के इनका नियमितीकरण किया जा रहा है और विड्रॉ कर लिया।
जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
हाई कोर्ट से केस विड्रॉ किया और उनको नियमित कर दिया गया। तो ये कितनी अजीब बातें हैं कि एक मामले में आप नियमितीकरण किए जा रहे हो, वहां कोई आर्थिक बोझ का मसला नहीं है, और सिमिलरली सिचुएटेड यानी समान रूप से समान सेवा शर्तों पे उसी पी फाइव कॉन्ट्रैक्ट सीट पे काम करने वाले कैजुअल आर्टिस्ट को
हम्म, हम्म। बिल्कुल। आप छोड़ रहे हैं,
आप उनके नियमितीकरण के अधिकार से वंचित कर रहे हैं।
वंचित रख रहे हैं, वाकई।
ये कितना कंट्राडिक्शन है, ये कितना डिस्क्रिमिनेशन है। गुमराह करने वाले बहुत सारे शब्दों को, कोर्ट को भी गुमराह किया शब्दों से, और साथ-साथ अधिकारियों को भी गुमराह करने के लिए इन्होंने सारे कैजुअल्स को बहुत सारी चीज़ें बताई।
जी। तो ये गुमराह लगातार किया जा रहा है दोस्तों, और इस गुमराह करने की नीति में फंसे हुए हैं हम सभी, और हम अब भी नहीं जागे, अब भी अगर हमने कुछ नहीं किया तो वाकई हमारे जीवन पर लानत है, और हमें इस बात से बचना चाहिए कि हम पर कोई फिर बाद में ये इल्ज़ाम लगाए, हम पर कोई ये आरोप लगाए कि आपने अपने अधिकारों के लिए कुछ भी नहीं किया। तो हम आज इसी वक्त तैयार होते हैं, आप सब भी तैयार हो जाएं और अब इस अपने अधिकार को लेने की लड़ाई में आप शामिल हो जाएं, और इसे अंत तक, जब तक हमें ये अधिकार नहीं मिल जाता तब तक हम इस लड़ाई को जारी रखेंगे, हम अपना काम करते रहेंगे।
तो अपने भारतवर्ष के तमाम केंद्रों के वर्षों से सेवारत हमारे उद्घोषक कंपेयर भाइयों से मैं ये गुजारिश करूंगा, निवेदन करूंगा कि वो गुमराह करने वाली बातों पे ना आएं और संगठित हों, राष्ट्रीय संगठन से जुड़ें और अपने अधिकार के लिए तन मन धन से उसमें सहयोग करें।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। अब वो वक्त आ गया है कि आप खामोश न रहें। अब वो समय आ गया है कि आप भी उठें, अपने अधिकारों के लिए लड़ें, क्योंकि अपने अधिकारों को के लिए लड़ने वाला व्यक्ति ही जीवित कहलाता है। अगर आप जीवित हैं, वाकई सजीव हैं, अगर वाकई आप में चेतना है, तो निश्चित रूप से हमें अपने अधिकारों के लिए लड़ना पड़ेगा। और ये संवैधानिक अगर हमारा हक है तो निश्चित रूप से संविधान को साथ में लेकर हम इसमें आगे बढ़ सकते हैं, संविधान को साथ में लेकर हम इसके लिए आगे बढ़ें।